जय श्री राम गाइस। जैसा कि अभी फ्लिपकार्ट और अमेज़न पर सेल आ रही है तो काफ़ी लोग आईफोन लेने को सोच रहे हैं। और खैर जिनका थोड़ा कम बजट होता है लेकिन उनका भी मन रहता है कि आईफोन ले लें, तो लोग सोचते हैं कि Cashify से थोड़ा सस्ते में आईफोन रिफर्बिश्ड वाला ही ख़रीद लें। तो इस वीडियो में Cashify से रिलेटेड बिल्कुल ही रियल इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ, तो ध्यान से वीडियो को देखिएगा और सुनिएगा भी। और बाकी गाइस, जैसा कि आप लोगों को पता है कि मैंने पिछले साल iPhone X खरीदा था Cashify से ही, तो इसकी कंडीशन की बात की तो कंडीशन तो ओवरऑल बहुत ही बढ़िया थी, मतलब कोई भी स्क्रैच नहीं, कुछ नहीं था। और सच में मतलब डिस्प्ले भी ओरिजिनल थी, ऐसा हमको लगता था। लेकिन काफ़ी लोग जब बताया तो कमेंट बता रहे थे कि ओरिजिनल नहीं है, इसमें नीचे बेजल ज़्यादा है। तो खैर जब नया नया ख़रीदा तब तो खैर इतना मुझको नहीं लगा कि ओरिजिनल है कि फ़ेक है, बट अभी जब यूज़ करते आए हैं तो पता चला। बाकी कमेंट भी आप लोग खुद ही देख लीजिए, मतलब काफ़ी लोगों ने कहा था कि डिस्प्ले फेक है। और गाइस जैसे कि बताया कि फ़ोन की कंडीशन तो पूरी अच्छी थी और बैटरी हेल्थ जो थी वो भी हंड्रेड परसेंट थी। बस इसी वजह से मैंने सोचा कि मतलब फ़ोन की कंडीशन भी अच्छी है, बैटरी हेल्थ भी हंड्रेड है, तो मतलब डिवाइस अच्छा है। और Cashify वाले बोल रहे थे कि इसमें बैटरी चेंज है बट ओरिजिनल लगवाई है। वो तो खैर थोड़े टाइम बाद मेरे को पता चला कि ओरिजिनल बैटरी ये भी नहीं थी। और ट्रू टोन भी ऐड है, बट ट्रू टोन भी सब कुछ कोडिंग वोडिंग से हो जाता है। Cashify वालों का जो मेन स्कैम रहता है वो रहता है बैटरी हेल्थ से रिलेटेड और बैटरी से रिलेटेड, तो उसके बारे में भी आगे और बताते हैं, बट इसके चार्जर के बारे में पहले बता देते हैं आप लोग को। चार्जर जो इसकी दिक्कत देता है खरीदते टाइम, तो इन लोगों ने ये भी कहा था कि चार्जर भी ओरिजिनल, बस ये है कि केबल डुप्लीकेट है। तो चार्जर भी बट इनका लोकल ही रहता है, मतलब ये लोग खुद ही कंपनी है, फिर कोई भी मतलब फेक टाइप का एप्पल का ही चार्जर ले आते हैं कहीं से, और भी फाइव वाट का बिल्कुल ओरिजिनल लग रहा था उस टाइम पे। खैर उस टाइम पे मेरे को नॉलेज भी उतनी नहीं थी इस बारे में, मैंने सिर्फ बीच में ही खेलने के लिए लिया था। और चार्जर को अगर जैसे पाँच वाट का चार्जर है और इसे आप लोग एक घंटे का फ़ोन को चार्ज कर लेते हैं तो मतलब चार्जर इतना ज़्यादा हीट हो जाता है, मतलब ओवर हीट हो जाता है कि चार्जिंग अपने आप डिस्कनेक्ट कर देता है, फ़ोन चार्ज ही नहीं होता फिर। जब तक चार्जर को ठंडा ना कर लो तब तक फिर फ़ोन चार्ज ही नहीं होता है। और ये जो चार्जर वाली प्रॉब्लम मैंने बताई है, इसका आप लोग को साफ साफ दिखा भी देते हैं मतलब क्या हो रहा था। देखिए प्लग भी ऑन है, चार्जिंग पे लगाते हैं, ज़रा देर चार्ज होता है अपने आप डिस्कनेक्ट हो जाता है। अभी चार्जिंग पे लग गया, अभी ऊपर देखिए आप लोग खुद ही डिस्कनेक्टेड हो गया अपने आप। स्विच भी ऑन है, चार्जर भी लगा हुआ है, केबल भी लगी, बट फिर भी चार्ज नहीं हो रहा। बाकी गाइस अब इनके मेन स्कैम के ऊपर आते हैं जो कि है इनका बैटरी हेल्थ रिलेटेड। अब देखिए गाइस, स्टार्टिंग में जब मैंने बैटरी हेल्थ मतलब जब फ़ोन ख़रीदा था उस टाइम पे तो बैटरी हेल्थ हंड्रेड परसेंट थी। आप लोग खुद ही देखिए, ये बहुत पहले की वीडियो है जब मैंने ख़रीदा पिछले साल, बैटरी हेल्थ हंड्रेड परसेंट शो कर रहा था। और लगभग तीन से चार महीने हो गए जब फ़ोन को ख़रीदे हुए, उस टाइम पे तो बैटरी हेल्थ हंड्रेड परसेंट चल रही थी, अपडेट करने के बाद भी डाउन भी नहीं हो रही। और उसके बाद अचानक से ही बैटरी हेल्थ सर्विस आ गई और मैक्सिमम कैपेसिटी शो होना ही बंद हो गई। अब ये Cashify वाले अपनी बैटरी खुद की लगाते हैं, फिर लोकल लगाते हैं, तो इस वजह से हो जाता है ऐसा। और गाइस इनका ये भी ज़रूरी नहीं रहता कि जैसे अभी तो मेरे में तो चार पाँच महीने बाद आया है बैटरी हेल्थ सर्विस पे, आप लोग के में ये भी हो सकता है कि अगर मान लीजिए आज ख़रीदते हैं दस दिन में हो जाए, एक महीने में हो जाए, मतलब कोई फिक्स पीरियड नहीं। ये लोग कोडिंग तो कर देते हैं बट कोडिंग इनकी इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं है कि मतलब बिल्कुल अच्छे से बनी रहे और धीमे धीमे डाउनग्रेड हो। इनका कुछ भी हो जाता है, कभी कभार सौ से सीधे अस्सी, फिर सीधे सर्विस, या फिर सौ से सीधे सर्विस जैसे कि मेरे में हुआ।
और बाकी गाइस एक इशू और दिखा देते हैं जो कि कैमरा रिलेटेड है। इसका बैक कैमरा तो बिल्कुल फुल्ली परफेक्टली वर्क करता है मतलब कोई भी दिक्कत नहीं है, फ़ोटो भी बहुत बढ़िया आती है। बट इसकी जो मेन दिक्कत है वो है फ्रंट कैमरा में। फ्रंट कैमरा में भी दिखाते हैं जूम करके, तो इसमें आप लोग खुद ही देखिए कि फ्रंट कैमरा कितनी भयंकर धूल जमी हुई है। यहाँ पर मतलब आप लोग फ़ोटो खींचेंगे फ्रंट कैमरे से तो मतलब बिल्कुल ही ब्लर फ़ोटो और धूल धूल टाइप की फ़ोटो आती है। यहाँ पर आप लोग कैमरा में ध्यान से देखिए तो खुद ही आप लोग को समझ में आ रहा हो कि धूल है। और फ़ोन जिस टाइम पे ख़रीदा तो उस टाइम पे ये ऐसा नहीं था, और इन लोगों ने डिस्प्ले चेंज करी होगी और सील पैक नहीं है फुल्ली, इसी वजह से मतलब अंदर उसमें डस्ट चली गई होगी, इस वजह से फिर इसमें ऐसा है। तो गाइज़ मैं तो सीधे सीधे यही कहूँ कि आप लोग Cashify से फ़ोन को परचेज़ ना करिएगा, बहुत ही बेकार रहने वाला है। और अभी कुछ टाइम में ही फ्लिपकार्ट और अमेज़न पे सेल आने वाली है, उसमें ऑफर्स काफ़ी बढ़िया आईफोन्स पे। तो मैं ये कहूँ कि आप लोग नया आईफोन खरीद लीजिए, refurbished iphone Cashify की तरफ तो बिल्कुल भी ना जाइएगा। वीडियो आप लोग को इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे और वीडियोस के लिए।